तो दोस्तों, तो दिखता कुछ और है, होता कुछ और है। तो आज आप सभी को पता ही होगा कि विक्रमादित्य की जो स्टेटमेंट जो मीडिया के सामने, जो विक्रमादित्य हमारे PWD मिनिस्टर बोल दीजिए और सुक्खू सरकार के भी एक अहम बाजू हैं। तो विक्रमादित्य जो थे, जो है सॉरी, तो विक्रमादित्य की जो स्टेटमेंट आज मैंने भी सुनी तो वो बहुत ही आश्चर्यजनक थी। तो आपको मैं बता दूं, जो भी पेंडिंग रिजल्ट की का वेट कर रहे हैं तो उनके लिए उन्होंने कुछ भी नहीं बोला। एक तरह से अगर देखा जाए तो मैंने उनकी स्टेटमेंट देखी तो उसका पूरा पोस्टमार्टम करेंगे। तो अभी जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं तो ज़रूर से लाइक कर दीजिए और जितने भी लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको हर नोटिफिकेशन जो है सबसे पहले मिल सके। अब जो मीडिया है अपना, तो उसको खुद ही पता नहीं है कि किस पेपर के बारे में बात करनी है, किस जो मीडिया हाउस, बड़ा मीडिया हाउस की बात कर रहा हूँ मैं, ये ये जो मेरा मीडिया हाउस है ये सोशल मीडिया हाउस कहा जाता है। और जो बड़ा मीडिया हाउस है जो टीवी में भी आप देख सकते हैं जिनकी अच्छी फॉलोइंग है, वो सारे सभी मीडिया हाउस में, सभी सोशल में जितने भी मीडिया हाउस होता है, बड़ा मीडिया हाउस, तो उसने जो है वहाँ पर कुछ सवाल किए विक्रमादित्य के साथ जो कि PWD मिनिस्टर थे। और उधर ज, जब भी इस चीज़ की बात की गई कि जो स्टूडेंट है और वो जो अपने रिजल्ट का इंतज़ार कर रहा है, तो उसमें जो विक्रमादित्य सर हैं, और हम जब हम जब गए थे 28 तारीख, सॉरी हाँ 28 तारीख को गए थे शिमला, तो उस टाइम पे भी एक थोड़ा सा उन्होंने, हमने जो गाड़ी थी उसको रोकने का प्रयास किया, बट उधर भी उन्होंने यही एक बात कही कि जो रिजल्ट है अभी कोर्ट केस में है। अब देखिए उन उनको भी क्या बताएं, जो मीडिया के सामने वो जो बन रहे हैं, मैं सरकार के खिलाफ बिल्कुल नहीं हूँ, अब मैं बोल भी रहा हूँ और हूँ भी नहीं, अब आप ऐसा बोलने लगेंगे। तो देखिए जो बात है, जो रियल बात है, जो हमने देखी वही मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो तो विक्रमादित्य का स्टेटमेंट जो है, उनका स्टेटमेंट ये है कि कोर्ट केस में भर्ती, अब अगर हम बात करें तो जो हमारे पेंडिंग रिजल्ट है तो वो वो जिसका क्लियरेंस है, जो आ, मतलब पाए नहीं गए हैं, अभी विजिलेंस की जांच में है, कुछ ऐसे हैं जिनको क्लियरेंस मिल गई है कि इसमें कोई भी धांधली नहीं है, उसका रिजल्ट क्यों नहीं आ रहा है? तो ये बात भी मीडिया हाउस नहीं कर पा रहा है। और जो विक्रमादित्य कह रहे थे कि ये तीन लाख नौकरियां और तीस हजार नौकरियां का हमने बता दिया है बजट में आएंगी, तो कब आएंगी? वो आएंगी आपकी, आप सभी को मैंने पहले भी वीडियो में बता रखा है कि वो आएंगी आपकी, अगर आनी होगी वो एमपी के इलेक्शन से पहले आपको नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा और उस टाइम पर ही आपको ये जो सारी जितनी भी वैकेंसीज हैं वो भरने के लिए आपको मिल जाएंगी। आपको ये जो स्टंट देखा जाता है वो हर बार की तरह देखा जाता है। और एक बात मैं आप सभी को बता दूं, जो आज जितने भी लोगों ने विक्रमादित्य की जो वीडियो देखी <coughs> जिसमें बात की गई, तो अगर देखिए।
जो युवा है वो भी घुट घुट के जी रहा है अभी। मेरे को खुद पता है, मेरे को जो मैसेज आते हैं वो व्हाट्सएप पे मैसेज आते हैं और हमारे इसमें यूट्यूब में कमेंट भी भरा रहता है कि नहीं आएगा, कोई भी वैकेंसी नहीं आएगी। ऑब्वियस नहीं आएगी ये तो मतलब नहीं है, बट ले, लेट ज़रूर आएगी। लेट इतनी लेट आएगी कि अब क्या बताएं। तो अभी जो फैसला है वो सुक्खू सरकार के हाथ में नहीं है जेओए के लिए, बट जेओए के अलावा जितने भी हमारे ये 800 जितने भी हमारे पोस्ट कोड हैं जिनकी क्लियरेंस एक प्रॉपर बना हमने सचिवालय में दिया, वो कोई भी एक्शन लेने को तैयार नहीं है इसके बारे में। उनकी मीटिंग हुई होगी पर उन्होंने इसके बारे में, मेरे को खुद पता है कि ये जो रिजल्ट है बहुत ही लेट होने वाला है। हालांकि कितना लेट होगा तो ये बाद में ही पता चलेगा, बट ऐसी स्टेटमेंट अगर ऐसे ऐसे मिनिस्टर देंगे तो हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं। दिखता कुछ और है, होता कुछ और है। तो अभी तो यही अपडेट थी दोस्तों। तो अगर आपको अपडेट अच्छी लगी तो ज़रूर से वीडियो को लाइक करें और जो कोई भी सवाल हो आपको किसी भी भर्ती से रिगार्डिंग तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं उसके लिए डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा। तो आपका क्या कहना है, विक्रमादित्य सच्चा है या झूठा है? तो PWD मिनिस्टर है और उन्होंने बताया कि हमने जनरेट की वहां पर नौकरियां। अगर जनरेट करने की क्या बात होती है उस, उसमें यार, जब रिक्वायरमेंट बिजली बोर्ड में है, PWD में इतनी है, जनरेट करने की क्या बात है यार। यार कैसा स्टेटमेंट देते हैं मेरे को खुद नहीं मालूम, बट थोड़ा सा अभी यूथ के बारे में देखना चाहिए गवर्नमेंट को कि अभी गवर्नमेंट के खिलाफ हम भी नहीं हो सकते, हम भी ऐसा नहीं बोल सकते कि ये बुरी है। जब भी लाना है पर एक अच्छे तरीके से जल्दी लाएं, कुछ ऐसी आपत्तिजनक स्टेटमेंट मत दीजिए। मेरी यही आशा है आगे आने वाले जितने भी अपडेट रहेंगे वो आपको पल पल की खबर दी जाएगी, उस पर रेगुलर डिस्कशन की जाएगी। और हमारा जो क्विज़ है आज शाम को जो 9 बजे हमारा क्विज़ है, क्विज़ कंपटीशन में पेटीएम आपको प्राइज़ भी दिया जाएगा। वो हमारा 20 क्वेश्चन का या फिर 10 क्वेश्चन का जो है क्विज़ रखा जाएगा, जिसमें एचपी जीके और इंडियन जीके के क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे और आपका स्कोर बोर्ड भी वहां पर लगेगा। जो जल्दी इसको जल्दी आंसर देगा तो उसको जो है वो प्राइज़ मिलेगा, किसी एक को वो प्राइज़ मिलेगा। तो देखते हैं कौन विनर रहता है। तो मिलते हैं अगली अपडेट में। धन्यवाद दोस्तों।